नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। देखिए SSC CHSL में अभी डेली हर शिफ्ट में एक ये question आ रहा है, लगातार मैं तीन दिन से देख रहा हूँ कि ये question पूछा जा रहा है। या तो इसमें देखिए equilateral triangle देते हैं, उसमें inner circle की radius पूछते हैं और या फिर outer circle की radius पूछते हैं। अब इसमें या तो median दे देते हैं आपका, या फिर perpendicular bisector दे देते हैं, या फिर एंगल bisector ऐसे करके दे देते हैं। अब देखिए एक चीज़ ये सबसे पहले तो समझिए कि जब equilateral triangle होगा, मतलब तीनों साइड बराबर होंगी और तीनों एंगल सिक्सटी सिक्सटी डिग्री होंगे, तो उसमें median और perpendicular bisector सेम ही होगा, ठीक है। और जो median होगा वो उस इस एंगल का एंगल bisector भी होगा। देखिए मैंने बहुत शॉर्ट ट्रिक निकाली है आपके लिए, बस आप जो भी height दी जाए ना उसमें से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको दो चीजें, वो क्या क्या है वो अभी देख लिए, बहुत ही सिंपल हो जाएगा आपका सवाल। तो बहुत ही आसान ट्रिक मैंने ये बनाई है आपकी, अभी सॉल्व करके ही देखा मैंने, और ये सब चीज़ें काफ़ी सारे लोग मुझसे अलग अलग पूछ रहे थे, इसीलिए मैंने एक वीडियो बना दिया इस पर, ठीक है। inner circle का मतलब हो गया कि ऐसा करके होगा कि तीनों आपकी साइड से टच करता जाएगा, और या फिर outer circle अगर ऐसा होगा इस टाइप से होगा कुछ। अब देखिए इसमें करना क्या है आपको कि मान लो inner circle वाले में पहले देख लेते हैं। inner circle वाले में आपको height दी हुई है, height दी हुई है या फिर median दिया हुआ है, या फिर यहाँ से यहाँ तक का परपेंडिकुलर लेंथ दी हुई है। आपको निकालना है कि इसके अंदर में जो सर्किल बनेगा inner circle, उसकी radius निकालनी है। तो ये जो height दी हुई है हमने मान ली एक्स, ठीक है, इसकी radius को हमने मान लिया स्मॉल are, और ये जो यहां से यहां तक जो बचा है इसको मान लिया स्मॉल ए। तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर प्लस ए हो जाएगा। अब देखिए एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे समझिए कि जब ये आपका सिक्स equilateral triangle है तो ये आर है, ठीक है, और ये वाला जो है लेंथ वो ए है। जब ये वाली लेंथ ए होगी तो ये वाली लेंथ भी तो ए होगी स्मॉल, और ये एंगल bisector होगा ना तो ये होगा थर्टी। तो साइन थर्टी क्या हो जाएगा आपका, साइन थर्टी होता है परपेंडिकुलर डिवाइड बाई हाइपोटेन्यूज, यानी कि आर बटा ए, आर बटा ए की वैल्यू आ गई वन बटा two, are is equal to हो गया ए बटा टू। तो आर हमने निकाल लिया आर और ए में आपका ये रिलेशन। अब एक्स क्या है, ये एक्स क्या है, एक्स पूरा है आर प्लस ए, तो आर प्लस ए लिख दो, आर की जगह आप लिख दो ए बटा टू, तो आर एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा थ्री ए बटा टू। तो ये तो हो गया एक्स और ए में रिलेशन। लेकिन हमको जो height दी रहती है या फिर median की लेंथ दी रहती है, तो हमको एक्स और आर में चाहिए रिलेशन। तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए की value two x by three, ठीक है। अब यहाँ पे आर क्या है, आर हमने निकाला था ए बटा टू है, तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा two x by three divide by two, यानी कि एक्स बाई थ्री। यानी कि आपको देखो शॉर्ट ट्रिक इससे ये निकली कि अगर कोई equilateral triangle है, ठीक है, और उसकी height दी हुई है या फिर उसकी median दी हुई है और उसमें आपको inner circle की radius pooch rahe हैं, तो डिवाइडेड उसको, वो जो height है उसको डायरेक्टली आप डिवाइड कर दो थ्री से, बस हो गया वही आंसर। यही शॉर्ट ट्रिक याद रखना। और अगर आपसे एक बाहर वाले ट्रायंगल की वो पूछ रहे हैं तो क्या करोगे आप, तो मल्टीप्लाई कर देना उसको टू बटा थ्री से। ऐसे ही हमने निकाला है इसमें। देखो क्या है, इसमें एक्स दिया हुआ है, यहाँ मान लो ये वाली आपको कैपिटल आर निकालनी है, अब अगर आप इस पॉइंट से ड्रॉ करोगे तो ये इस इस तरह से कुछ बनेगा, ठीक है। ये कैपिटल आर है, ये हमने स्मॉल आर मान लिया, एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, कैपिटल आर प्लस ए। फिर वही कर दो यार, साइन थर्टी लगा दो इसमें, साइन थर्टी लगाया आपने तो आपके आर और ए में आपका ये निकल आएगा कि रेशियो कैसे हो जाएगा, capital R equal to two A हो जाएगा। फिर आप ये वाला रिलेशन रख देंगे तो टू एक्स बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। दोनों याद हो गए। अगर अगर equilateral triangle ki height दी है तो आपको इनर वाले की radius निकालनी है तो क्या करोगे, डिवाइड बाई थ्री कर दो, और अगर आपको आउटर वाले की निकालनी है तो इंटू कर दो आप टू बट्टा थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। एक में वन बट्टा थ्री से मल्टीप्लाई करना है, एक में टू बट्टा थ्री से मल्टीप्लाई करना है। तो यही है सिंपल सी ट्रिक। कोई और question आपको बहुत ज्यादा परेशान कर रहा हो, अगर देखिए ये तो मैंने खुद ऑब्जर्व किया था और मुझे कई लोगों ने पूछा इसलिए मैंने बता दिया। अगर कोई और question नहीं समझ में आ रहा है तो बताइएगा, मैं ट्रिक बना के आपको दे सकता हूँ। काफी सारी ट्रिक मैंने बनाई भी है math की। Thank you for listening, please like and share.